अधिया जो चानल है बिलकुल बिगनर्स के लिए है और यहां पे तैयारी हम लोग करेंगे बिलकुल बिगनर्स लेबल से जीडरो लेबल से मास्टर लेबल तक ही बात कर रहे हैं बिलकुल डिए हैं और हम लोग काफी जो ज़्यर्नी चल दहा है वो चल दहा है डिफेंस टेक्डिलोजी में हम लोग आज जो हमारा सेशन हैं काफी इंपोर्टेंट होने वाला है उसके पीशे बज़ा यह है कि हम आज कई तरह के सिस्टम जैसे मानलो डिफेंस रिलेटेड जो है एक्यूपमेंट से उसके बात करने वाले हैं इस पेसलिए सावबम हो गया या ATAGS क्या है या हमने हमारा प्रहार मिसाल लॉंचर है इसके विशाय में तमाम सारे हम बात करेंगे और यह लिक्शर के बाद हम मैं भी इस पर ही पराऊंगा कि कॉन्फ्लिक्ट का जो नेचर है फ्यूचर का क्या है नेचर है और कि कॉस्ट्राइब का है फिल्प्रहा और करेंग अन बात करेंगे तुलों मैं बिस्टार्ट करते हैं सेसं को और फिस्ट फॉल्ड आपको लेक्ट का सब्सक्रिप्शन अगर आपको लेना है तो आपनो क्या क्या मिलेगा उसमें तो पहले मैं थोड़ा सा बता देता हूँ आप लोगो उसके बाद फिर में सेजन प्यार तो टॉपी प्राइब में बात करूँगा तो डेली लाइफ क्लास है इस्ट्रक्चर्ड में जाया गया यहां पर सेड्यूल तो यह भी देख रहे हैं आप स्ट्रक्चर्ड सेड्यूल का मतलब क्या होता है अप लोग स्ट्रक्चर्ड सेड्यूल का मतलब हुआ एक ऐसा सेड्यूल जिसमें आपका प्रिलिम्स में आपका में एक्जामिशन जिसमें आपका इंटर्व्यू प्रिलिम्स के लिए जो अब्जेक्टिव नोट्स होने चाहिए प्रिलिम्स के लिए मेंस के लिए जो सब्जेक्टिव नोट्स होने चाहिए इंटर्व्यू के लिए जो मॉप ट्रेनिंग हो तो इस आर धींग्स देट इन दिस कोर्स प्रक्षर्ड का मतला हुए हो था धींग बिल भी और गिनाइज प्रॉपर और गिनाइज बेम होगा थाथी जो जो इस्टु का हो चाहिए इसके अलबागा कौन सा बुक पढ़ें कौन से मिट्रिल पढ़ें कौन सा टेस्ट पढ़ें और कुछ नहीं पढ़ना है अब कुछ नहीं अवलेबल है इसे बेटर फड़ियो तो जो जोईन शिंपली अनेकेडमी को जोईन कर लो आपका सारा आप किसी भी हिं या को आप तक प८िल रहा है आपको आप सब्सक्राथ यहां राइफ टेस्ट यूर्या इ भी आप कर दोसं किश्कषिक और करते हो आपको इसको डाउनलोड करना होगा आपको इसको डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड करने के बार आपको वहां पर जिब जाओगे पहले मैं अपने बिसमत्रा बताता हूं फिर मैं आगे बताऊंगा तो मैं इसके अलावा मैंने उपसी काई जम भी दिया हुआ है और 2004 से अब तक डलही में काई सारे बच्चों जिनको मैं पढ़ा रहा हूं और काई सारे बच्चों जिनको मैं पढ़ाया है इस तर इसके फी क्या होंगे यहां पर मैं बता रहा हूं आपनों जो फी आपनों को पे करना होगा फी इसका आपको एक वन मंथ से लेकर के और 36 मंथ तरका है इसमें करना होगा कि आपको एक कोड यूज करना होगा आपको यूज करते हो आपको और यहां पहलन का नाइस है और यह आप और यहोज़िए को पिशे जहां प्लून का 친 सब्सक्राइब, ईसमाल के उपतिनकों एक इसमेंगा हूं, हूज न क्योंच्छ को आपको सब्सक्रां लेकर थिए Kita आपको 66 कम kann को पूलन होगे प्रफ़ा दी जाएगी आप कई सारे को कर सकोगे लेकिन मैं सीधा सीधा आता हूं वहाँ पे जहां पे आपके लिए आसान होगा कीजों के समझना यहां पे दो package है एक है आइकोनिक package है दूसरा है प्लस package आइकोनिक package अगर लेते हो तो आइकोनिक package में क्या होगा 12 मन्त का आइकोनिक package दोनों को चूछ सकते हैं थोड़ा सा फी इसके बढ़ रहे हैं और वार 31 को फी क्या बढ़ेगा code क्या यूज करना याद रखना आप लोग को MPS1 code को यूज कर लेना और इससे आपको 10% discount आपको यहां पर में जाएगा जो फी है इस फी पे सब हम लोग बात करेंगे यहां पर आते हैं थोड़ा सा है यहां पर समझो ज़रा सा 12 मन्त के लिए आपका जो इस है इसका फी से 49,500 और ऑप्शनल के फी से 27,500 अगर आप 31 अक्टूबर से पहले करते हो तो जी एस के फी में ही आपको आप्शनल काफी क्लास दिया जाएगा मतलब 49,500 डूपीज में आप जी एस पंप्लीट वन येर के लिए प्लस आप्शनल कर सकोगे किसी चीप हैं बिस्ट कुछ होई नहीं सकता है आप किसी भी कूजिंग आफ लाइन में चले जाओ एक सिंगल ऑप्शनल के सब्जेक कोई पढ़ाएगा तो उसके 45,000 पर लो ले रहे हैं लेकिन यहां है कि आपको जी एस के आल फोर पेपर अफ जी एस प्रेलिम्स में प्लस मेटेडियल प्लस प्लस बीडियो प्लस आप्शनल के इस प्लस बीडियो सब आपके हम मिल रहा है आपको जहां आपको जहां पढ़ना है पढ़ते रहो जहां भी पैसा बढ़ना है पढ़ते रहो प्लस बीडियो को आप डाउनलोड कर सको लाइफ की लाइफ दे सको इस सोच करके ज़रूर इसके जो प्लस कॉंसेप्श्यूर सेनियर के क्लास मिल जाएंगे आपको मुझे लगता है कि बिल्कुल आपको जोई करना चाहिए और आप बगहर किसी ज्यादा सोचने बीचारन कि जुरूरत नहीं है आप सीधा सीधा यहाँ पर जाकर के अडिशन ले लो आपको सब्सक्रिप्सिब्स कुछने कुछ लेही लो इससे अच्छा मुझे भी लगता है कि अब तक मैंने भी नहीं देखा था तो इससे बिसिकली अग बड़ा ओफर है सारे बश्यों के लिए और में अपने च्वाज के बड़े है कि आप अपने च्वाज को स्क्रिच कर सकते हो और सेम में कई सारे वीडियो की पर सकते हो यह क्या चाहिए आप पर अब तक मिला तक दूब एक बड़ा वर्द को मिलेंगे यहां पर एक अप्शनुर्स में जाएंगा उनके विडिए जाएगा उनका टेस्स में जाएगा उनका क्लास में जाएगा मैं तक हुआँ अभी अभी आभ जाकर ले लो फदर वाइस यहां पर देख सकते हों वन मंच तो लेकर 36 मंथ का कि आपशनल का फी है यहां पर तक रुपांस जाड़ सुरू होता है पचास तक में ठीक है और अगर आप जी एस में लेती हैं तो 9000 श्राइब करें इस फी में भी आपको डिस्कॉंट मिल जाएगा 10% का कोड ये यूज करना कोड यूज कर लेना है अब हम लोग आज अब बात करेंगे आज के सेशन में अपने टॉपिक पे हमने डिफेंस टेक्नोलोजी में अब तक जो क्लास लिया हुआ है वो क्लास लिया हुआ अर्टिल इसके बात हमने ट्व पढ़ा है हमने अर्णोटिक्स के बढ़ा है हमने नेवल सिक को बढ़ा हैigor इसके पढ़ा है आज हम लोग जो ऑ्रम साइल कड़ें सिफर आज के ज़ए भी पार के ज़्या किनाका मार्क वन बुलेट प्रूफ जैकेट राफिल हम लोग अल्री कर चुके हैं तो राफिल के हम लोग बात नहीं करेंगे आज का टॉबिक हम लोग आई सब होगा ठीक हम लोग बात करेंगे अब उसके बाद के नाइन वज़ टी गन पर बात करेंगे फिर एडवांस करेंगे का ठीक हम लोग का इसे के बात करेंगे हम लोग का यह थैसatics नहीं जा रहे हैं आपनोगा को इसके बादूज unique को question मिलेगा आपको और इसके पहले आपनों को कई तरह के जो हमारी जो preparation है कई तरह की जो war होता है क्या होता है कई तरह के जो conflict है उनको उसके भी समत्रा हम लोग समझेंगे चलते हैं स्टार्ट करते हैं one by one so first of all just see this पिनाका आप लोग पिनाका देखी रहे हैं कितने मिसाल दिख रहा है 12 है न 1 2 3 4 5 6 and 1 2 3 4 5 6 यहां पे 12 मिसाल दिख रहा होगा आपको यह उस सिस्टम में जो आर्मी को जवान है जो ठ्रक पे सो कड़ी करके ला रहा है अब पिनाका नाम क्यों रखा हुआ है है क्या पहले है हमजो पिनाका इंडिजनियसली डेवलप रॉकेट सिस्टम है यह चाहिए इंडिजनियसली डेवलप रॉकेट सिस्टम है चाहिए नाम लॉर्ड सिवा भगवान संकर के नाम पर रखा गया है ठीक है यह इंडिजनिय इसने किया है तो इसके लिए किया है तो connection फिनीं के लिए इसको direct लिए इसके लिए की है इसके लिए कुछ यह वैसे अपनों को पता होगा इतने सिह मिशाइज सहेंБरी इसरों और एडिफेंस या डùngनिट प्रेम compassionate इवन पोलिशी बनाने में भी धी डीड़्यों के लिए बीड़्यों के लिए लिए विडिया रिदियों कीजयार थोड़ा से पहले पर जाय की पीनाक के भी में तो माप्टू रॉकेट लांग के लिए by integrating with the navigation control and guidance system to improve the accuracy and enhance the range ठीक है इसका range क्या होगा पता है अपनों को न सब को ये इंडिया का डिजनल नेविगेशन सेटिलाइड सिस्टम है इंडिया का मैप मैं बना रहा हूँ आप लोग समझी गए अब ये जो मैप है मतलब ये जो सिस्टम है इंडिया के पूरे टेरिटरी के अलावा और मॉस्ट याद रखना फंद्रह सब किलियो मिटर के सब्सक्राइड कर सकता है और कोई भी देश हमारे इस सेटिलाइड को इसका जाइड कर सकता है यूज कर सकता है तक को यह काफी थार इस बात को हम लोग को सब्सक्राइड रहा है ठीक है अब दिखते हैं इसमें फिर्फिय आपर याद रखना पिनाका के बाद हम जो करते हैं यह इनीसियल जो वर्जन है इसक पिनाका का कर तो पिनाका मार्क बन जिसको ए रेंज ताइप किया गया था 40 किलोमीटर और इसी का अपग्रिड़ जो वर्जन है वह पिनाका मार्क 2 अग्योट के रूप में दो पिनागा मार्क वन और पिनागा मार्क टू के रूप में मार्क वन करेंज होगे 40 km और मार्क 2 करेंज ए 70-80 km के डिवलेप किया गया है मिशन achieved all the objective including enhancing the range accuracy and sub-system functionality इस मिशन के जो भी अब्जक्तिव था तो अल्रेडी थीक उसका हमने प्राप्त कर लिया है अब आगे क्या है यह देखो आप्तर सकसुस्पूल टेस्ट पिनाका मर्क वन अफ्तर सकस्पूल टेस्ट आफ इनाका मर्क वन इंडेट 19 इन वाज यूज इन दे बाटल घूल दु so the pinaka which is a multi-batter rocket launcher system can fire as a level of 12 rocket over a period of 44 seconds the mark button version of pinaka has a range of 40 and mark 2 ka पता ही है पुछतर कियो में नविगन सिस्टम of the missile is linked with the Indian ये पता ही है आपने को recent and updated version of pinaka style system was named mark 2 and this was successfully flight tested from the integrated test in chandipur पूरिशा इसका अभी हाल में mark 2 का भी test कर लिया गया है कहां से पूरिशा के चांदीपूर से ठीक है जन्रली जो हम लोग टेस्ट करते हैं लाउंसर हो गड़ा का जो अब बूदे करते हैं लोग है चांदीपूर उरिशा में बूदे करते हैं चांदीपूर रीशा में जन्रलों नेक्स हमाड़े पास है धनूस आर्टिलरी गन ये समझो अब यहां पे पढ़ सकते हैं धनुस इस फर्स्ट का पहला इंडिजिनियस अतलब स्वदेशी लॉंग रेंज लंबे दूरी का यह आर्टिलेरी गन है यह का जो कैलीवर है 155 mm x 245 mm जिसको प्रोड्यूस किया है भारत ने स्वदेशी रुक से लिखाई है और इसका रेंज है 30 km तक मतलब यह जो आर्टिलेरी गन धनुस आर्टिस्ट किलोमीटर के दूरी पढ़के अपने टार्गेट को यह नस्ट कर सकता है उससे मार गया सकता है इसको डेवलप किया है उसमें है मेंली जो डिफेंस डियाडी यह है उसका ही यह यूनिट है नाम है और इसने अभी हाल में पहले जो धनुस का पहला बैच है उसमें जी जूरी यह इन सब्सक्राव के यह जूपा है और आरमी इसको order किया है तो सकता है तो डगन हैस्ट केस्ट अंडर सीवियर कोल्ड कंडिक्शन संगी इन ले जुका है इसको टेस्ट किया गया जहां पर इसफाल रह था था अट नहांट हुद वेजर इन बालसुर, थंडे से लेकर के गर्मी जगह पे और हमीड से लेकर के वेड प्लेस पे ले जाकर के इसका सभलता बुर्बक टेस्ट किया गए कहीं पे कोई भी एकुरेशी में गरबड़ी होगा फिर से उसको हम लोग उसको देखेंगे चिक करेंगे और इसको 100% एकुरेट बहाना है क्यों इसको तब तक सामिल नहीं करेगा जब तक अपने रेंज में रेंज को धोस्त करने में 100% यह एकुरेट नहीं बैठता है जब तक से ना कभी भी इसे सामिल नहीं करेगा तो इसे सामिल नहीं करेगा नहीं होगा इस इंडिया प्रक्यूर्ड इन मीड नाइंटीन एटी अग बफोर्स जो है राजी बांधी के साथ जूरता हुआ दिखता जाता है मैं आपको याद हो करगवार्ड में करगवार है करगवबार में बफोर्स चौप का बड़ा सा योगदान रहा था तो इहीं वह था जो हर तरह के टेरें पे हम हमें अटेर करने में हेल्प कर रहा ता यह अच्छे इसको वह फोर्स के बात करें हो, थनुस गन के बात करें, धनुस गन इस फिटेद भी ता है, ग्लोबल पोजिटिंग शिस्टम जीपीज से यह एड़े है यह, ठीक है न, अउटमेटट गन साइटिंग सिस्टम भी इसमें लगा हुआ है, फ्लस इसमें इसमें कैमरा है, फ्लस इसमें थर्मल इमेजिंग अन लेजर रेंज फाइंडर भी इसमें लगा हुआ है, यह सारा सिस्टम धनुस को स्पेस्पिक बनाता है, धनुस को विशे में एक बात और जानवा अब लग, धनुस इसमें अब बात और जानों अब लग, धनुस अलसओ सर्फेस तू सर्फेस सौट रेंज निकुलियर कैपेबल बैलेस्टिक मिसाइल्स, क्या थै धनुस 1, धनुस 2 और धनुस 3 को विशे में बताया था, और मैंने बताया था, कि धनुस नाम भी रखा हुआ है, जिसको डेवलप किया था, डिय अडियो ने, इसमें ने नेवल वारियंट अफ का 150, किलोमीटर 2 का 250 से लेकर 250 है और 3 का रेंच से लेकर 600 तक है, किसके पृच्वी का, पृच्वी के जो तीनों मिसाल से है, 1, 2 है, 1 आर्मी के लिए है, 2 एरफोर्स के लिए हो गया, 3 नेवी के लिए हो गया, यह तीनों जो रेंज हमने डेवलप किया हुआ है, और यह नौर्थ अट्लांटिक ट्रिटी अर्गनाइशन नाटो 155 mm एम्मिनुशन सिस्टम कौन धनुस की बात का रहा हम धनुस तू जो है इसके साथ ही नाटो का 155 mm इसके साथ ही ये कंपीट करने में सक्षम है चलो नेक्स हम लोगा है यहां पे पीसरा भावा कबच यह है क्या बूलेट प्रूफ जैकेट है इसको भारत ने खुद डेवलप किया है तो इंडिया इंडिजनियसली डेवलप बूलेट प्रूफ जैकेट याद रख नहीं है इसका नाम है और इसका नाम है और इस डिवलप्ट इंडिजनियसली बाइ ओर्डिनेंस फैक्टरी बोर्ड एंड मिस्तरा मिस्त्रधात्तू नीगम लिप्टेट मीधानी ठीक है विट ट्रांस्पर अफ कारबन नेनो मेटरियल और फ्रम भावा एटोमिक रिशर्च सेंटर बार्क बार्क के जो हमी जहां की दिवाबा उन्ही के नाम पड़ है यह दिखें और यह है कहां पे और यह जो अर्डिनेंस फैक्टरी हो गया या मिस्त धातू नीगम है या जो बार्क हैं यह सबने इंटिग्रेटर डूप से इसको डेवलप किया हुआ है अब यहां पर द इसका जो वेट है वह 6.8 kg है जबकि जो गंवेंशनल ट्रडिशनल जैकेट था उसका वेट था 17 kg और यह जैकेट तो क्या इस प्रस्ट बनाता है तक इस जैकेट जो बना हुआ है लेयर अफ हाइट इनसीटी हाइट थेनसीटी पॉली थीलीन से बना हुआ हुआ है polyethylene, which are fused together at high temperature to form a thick hard armor plate which is then sprayed with carbon nanomaterials, now nanomaterials, this is nanotechnology का use क्या हुआ है, nanomaterials क्या होता है, कई तरह के nanotube होंगे, carbon composite materials होगा, इस सब का इसमें यूज क्या हुआ है, so the materials used in jacket are hard boron carbide ceramics and carbon nanotube plus composite materials होता है, इन तीनों का material यूज किया हुआ है, तरह पूच सकता है, भाई बूलेट को फिस जैकेट है किसका बना हुआ होता है, तरह का सकते हो, boron carbide one carbon nanotube, two carbon composite material तीन या nanocomposite material तीन ऐसे कह सकते हो, तो developed या भावा बार्क ने और इसका नाम है भावा कबच या bulletproof jacket developed by indigenia, developed indigenously by india, and यह जो कबच developed किया हुआ है, यह making in india कारे करम के तहट developed लिए गया गया, तीक है, अब इस जैकेट है, इस जैकेट है, इस जैकेट को टेस्ट किया गया जब, यह test में qualify किया है, ठीक है, all the ballistic test इस पे जो किया जा चुक है, बलेस्टिक का मैं यहाँ पसंद से मिला, missile करने, बलकि वह speed की बात कर रहा हूँ, और इसके लिए जो ने इसको इसको क्वालिफाई किया, कि यह अपने, जिसका जो बनावट है, उसमें परफेक्ट है यह, और ह कि यह किस किस तरह के गन है, या राइफल्स हैं, उससे यह परूफ है, बात अब जो कोई बिक्ति इसको पाहन लेता है, या कोई soldiers पाहनता है, तो किस तरह के राइफल्स बाच सकता है, यहाँ पर देखो, लेवल 3 इसका नामस्लिए रखा हुआ है, बुलिट जैकेट है, इ 69 mm का अगर बूलेट है उस बूलेट को यह रोक सकता है जो एक फोर्टिशेवन का हम लोग यूज करते हैं ठीक वैसे ही हम लोग आप लोग इनसास आप या इस एलार इनसास भी क्या है प्रकाट का यह आम्स हैं और इस एलार भी एक राइफल है इस राइफल का जो बूलेट ह और आइचा बाल जैसा होता है उस बूलेट को भी यह रोकने रोक सकता है और इस प्रकार से कियो इन जो सेक्रियूटी फोर्स है चयाhen वह फो सफो हो प्र सो और वो एशेसञें हो कि प्र Foi हैन भी हो इस अrence अब इसके लिए जो मिनिस्ट्री आप जो होम अफेयर्स है इसको इंड़क्ट करने के लिए इसका एप्रूबल दे दिया हुआ तो सबसे बड़ा बात यह है इसको अब इंड़क्ट करना में सेनाम को दे दिया है इसको आप आमिल कर सकते हैं नेक्स है के नाइन वजर की बात कर रहा हुआ है के नाइन वजर क्या है बेशिकली देखोड़ के टी एक वन इंड़क्टिफाइफ इमिम्ड्रेक्ट सेल्फ प्रोपेल्ड होविज्जर है यह है के नाइन वजर है यह सेल्फ प्रोपेल्ड होविज्जर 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 टैंक की तरह होता है विच है इस रूट इन थंडर और यह जो वजर है यह हाई रेट अप फायर अट लॉंग रेंज और इस कंपेटेबल बिद इंडियन और इस्टेंडर्ड नार्टो क्वेशन सों यह यह कंपीट करता है यह ठीक है और इसमें क्या क्या खासियत होता है तुछ इसका फ्लेट फॉर्म है वो बना हुआ है इस टील से अंडिसका दिजाइन है वह मैप्स मोडूलर जिमूथ पोजितिव सिस्टम पर यह इसका डिजाइन किया हुआ है इसमें इसमें लगा हुआ है इसके अलागा के नाइन जो थंडर प्रेटफॉर्म है इसके बात कर रहे हैं इसका जो गन है वह वह तक 155 mm का है इसमें आप लोगा है यह जो टेक्नोजी है यह साउथ कोडिया है और लार्सन अंटर्बो के साथ यह देवलप गया गया है और हनावा टेक वीन इसके साथ यह पार्टनर्स ही पिया गया था और फिर हमने इसको ट्राप्त किया हुआ है इसके साथ पार्टनर्सिप किया गया है जब हमने इसको प्राप्त किया तब लार्सन तर्बो ने इसको फिर से से संबल किया है घो कि हमने इसको आउhist से यहां बढ़ जाएगा तब कि यह बेपंस हैं इसका फायरिंग जो रेंज है ठीक है वह कहें ने कहें इसे आज के डेट में अब बनाता है इसको आप मतलब आ लाइन अब डिफेंस हैं उसके रिस पेक्ट में यह काफी रिलाइबल है और पावरफुल भी है इससे पहले हम लोग अमेरिका से और यह हमने 700 मिलियन डॉलर में यह एक डिल किया हुआ था और अल्टिमेटली क्या है कि आभी भी यह जो अगर बेटर है तो वह है हमारा अपना स्वादेशी रुप्से डेवलप और अपोर्टिर भाई हनवान टेट बिन यह है यह बिसिकली यह नाइन वज्जरा फार बेटर रहें दर की वेस हो बिज्जत अब बात करेंगे थोड़ा सा इसी में एटी यह जीएस में एटी यह जी एक डारवब भारत होड गैह LeVIS कारण हमने टेश्ट भी किया हुए इस इसका वी कीया है इसके डुनिया में इस तरह का जो गन सिस्टम है वह अपने आप में सबसे बड़ा होगा और इसका सफलता पुर्बग जो टेस्ट है जैसल मेर में सप्केमबर 12 2020 को किया जा चुका है अब चलते हम लोग यहां पे एक बात करेंगे शाओ के बिशाओ किया है यह Smart Anti Airfield weapon है इसको डेवलप किया है वो फिर DRDO ने डेवलप किया हुए है along with DRDO इसमें Research Center इमरात प्लस DRDO प्लस एंडियान एरफोर्स तीनों का एक साथ इसमें कंट्रिबूशन है तीनों के लेबरेटरी को यूज़ किया गया है और इसको डेवलप गया गया अब इस सिस्टम का खास बात क्या है इसमें लगा हुआ है और जिसके क्या होता है यह का अपने टार्गेट को डिस्ट्रॉआई करता है हाई प्रिसीजन से मतलब इसका जो होई जहास इसको हमने ड्रॉप करना है और ड्रॉप करने के अब ऑदी एयर में ही फ्लाई करेगा और फ्लाई कर जो करेगा फिस तरस होगा कि अगर डूस्रमन का कुई रडार्ड भी को ट्राइक कर लेता है् यह साब उस करो ट्रैक करने तो है साव है यह वो बम है जो लेजर गाइडेड हैं और इसका जो भी टार्गेट होगा जहांने जो बंकार हो चाहे एरक्राप्ट थैंगर्स हो या किस तरह के स्ट्रक्ट्टर पे गिरेगा इसके निस्किनाबूद करने में छप्चम है अब यह जो वेपन है इसका अब तक जो टेस्ट है आठ बार हम लोग कर चुके हैं तो ट्राइल हो चुका है और यह लाइट वेट लॉंग रेंज रिजन डाइड़ एंटी एर फिर्ड वेपन्स हैं इसको ग्राउंड टार्गेट को बिसिकली डिस्ट्रॉय करने के लिए डे वाई जहाज यहां पे है और अपने सीमा के अंदर इसे अगर ड्रॉब करते हो यह बंग गिरेगा और यह में चलते हुए यह जो डिस्ट्रिंस यहां से यहां तक पंडेट किलोमेटर ट्रावल करेगा ट्रावल करने के बाद यहां पर यह टार्गेट होगा यह इस का बोर्डर यहां के समाप्थ हो रहा है इंटरनेशनल जो एयर एरिया यूज पॉलिशी है उसके हिसाब से हम दूसरे देश के एयर स्पेस पर नहीं इंटर कर सकते हैं हम अपने स्पेस में ही रहते हुए फी दिन अपने टेरेटरी रहते हुए अगर हम बंक को गिरा दें तो पर य कर ना मिंगार इंट पॉर्फ फीज करोड है और था एक पर दो खॉक्तप्रॉर्च थाज करोर में तो स्प्टमिट अस स्पालिक कर दो प्सक्तॉ पॉडूर्च करोर था था इंटक्व स्टें पॉड्ट 2 थाइओ अग्व एक ठान क्रीफ दीकिस, त्पॉर्च करोर आप हमें थवा से बात करने जा रहें, टेको हम चाहता हैं, इंडिया चाहता है कि उसका एक अपना minimum डेटरेंस कपरीबिलिटी बहाल हो, हम चाहते हैं, कि हमारा minimum डेटरेंस कपरीबिलिटी हमेशा मेंचेन रहे या बना रहे, इसके लिए हमने अपना नुठलीर पॉलिसी बनाया इसके लिए हम अपना डिफेंस पॉलिसी बनाया इसके लिए हम इसा जब क्या वो modern जो वार सिस्टम है ठीक है जो फ्यूचर वार सिस्टम होगा उसके लिए क्या त्यार है अब यह दिखना होगा क्योंकि फ्यूचर के त्यार होने का मतलब हुआ उससे करना पड़ेगा और मॉडरनाइजेशन के लिए ठीक है उनका जो एजुकेस्टा नहीं करते हैं अब तक देले होते आया है अब जो एक्जिस्टिंग गर्मेंट हैं यह बेटर कर रही है पहले जो गर्मेंट आप बेटर होड़ा है और आने वाले समय में इसे काफी फास्टल इसको करना पड़ेगा जैसे 2018 में इंडिया ने काफी सारे मिसाल का टेस्ट किया जा था और डिफेंस के ख्याल से 18 साल बहुत अच्छा था कि हम लोग उन्हें इसको भी देखे हैं हम लोग 20 में आ गए और अक्टूबर का महिना है यह चलता हाकरी और 20 में हम लोग यह जुरूर्त पड़ा है और कई तरह 2 वेपंज हमें फूर के लिवह त्यार करना है ताकि हमारा आर्मी हमारा एयर फोर्स हमारे ने भी हर तरह के वर के लिए त्यार रहे हैं अब मैंने कहा कि जो डूर का जो जो है जो नेचर है जो conflict का जो nature है, वो बदल गया हुआ है, वो कैसे बदल गया है, पहले क्या था, दो state आपस में भीड़ जाता था, जा हो इसू किसी चीज का हो, आज state आपस में भीड़ता है, बलकि कई दफ़ा तो organized crime के थो भी हो crime करता है, कई दफ़ा किसी particular religion को बेस्ट करके, कास्ट नहीं कहो, पर religion को बेस्ट करके, area को बेस्ट करके, internet security को disrupt करके, और वो आपके साथ youth लड़ते होता है, लंबे समय तक youth हमें रहता है, इसलिए मैं रहता है, इसलिए मैंने कहा है, चैंजिक नेचर जो conflict है, नेचर कहा है, जो चैंज हो रहा है, और कब से चैंज हो रहा ह Now, in the aftermath of the Afghanistan and Iraq war of the first decade of this century, the world has witnessed a reduction in full-page state versus state war, जी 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 मैंने समय दोगे, भीजिए अट नी जी जी लेग्ञे है, इसलिए जी पलदे कैशनी मैंने को टूपे ले नूड लोग्टे जी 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 जीए, बेसा है, जी ज प्लस रिगुलर वार्फिरे, स्टेट वर्श थिस स्टेट वर्ष ठीक हैं अब इसके लिए मअने आप वसम्हो कि इन केस बिंडिया, ओल स्ट्शवर्वार्विल बीफ़ॉट अडर अन्युकलियर ओवरहेंग implying that escalation to the level of nuclear exchange is possible and must be planned for all different kinds of warfare इसे कोई की याद रखना तो रेगूलर वार्ट फेर का मतलब क्या होगा एक अवैसा कंफ्लिक्ट है इसमें एक स्टेट क्या होता है ट्रेंड कॉम्बेटेंट को या मिलिटेंट का लो उसको तियार करता है तो रेगूलर अज्डाव मिलिटेंट नहीं होता हूँ वह ट्रेंड करके उसको रखता अपने पास और इसी को वह डीप्लुवाई करता है पाकिस्तान के किसाथ देखो पाकिस्तान तो बीगूलर सत इरेगूलर देखो इस और इस वार अगिस्ट इंडिया पाकिस्तानी का वाली कहते हैं क्या मिलिटेंट कहते हैं गया लोग है इसको त्रेंड किया गया है आजे मिलिटेंट आजे कॉंबेटेंट आजे टरिरिस्ट कहा लो उस तरह के warfare कहुंन बोलते हैं irregular warfare, दूसरा है asymmetric warfare यह asymmetric का मतलब unequal तो ऐसे state आपस में भीरता है जिसका military power में बड़ा से difference होगा ठीक है? अब वैसे मित्रा होगा ठीक है, so that और वेकर साइड तो वीकर साइड जो हो क्या करे है using non-traditional means like terrorism आज के दिट में पाकिस्तान भी इसी पूजिसल में है इंडिया के सामने ठीक है या वो इंसर्जिंट में ठीक है insurgency के थूँ भी इस तरह का disturbance करेगा या वो ट्रेरिस्ट के या जो है अब यहां तो यहां पर मैं दिखने हैं अल-काइदा हो गया ठीक है आफगरनेक्सान में देखे हो थे आप यहां पर तालीबानी था यह सब अटेक किया था और फैनली धीमे धीमे इंटरे करते करते पुटा आफ़ इंसान पर कभजा कर लिया था ठीक वेसे ही खोज़ अनकन्वेशनल वार्ट्वेर ठीक है अनकन्वेशनल का मतलब क्या हूँ हाँ पर है तो गैर परम परागत जो वार्ट्वेर है गैर परम परागत मतलब हुआ एक वार्ट्वेर वो होता है जो परम परागत है इस्टा होता है गैर परम परागत यहां आपर पढ़ सकते हो कि वार वेज़ बाया कंट्री यूजिंग मिंस अधर दैन इस्टेबलिश फर्म आप कंट्लिक्ट तुमेक देडवर्सरी एवन बिदाउट ट्लासिकल वार्ड ये एकोनॉमिक हो सकता है ये वार्टर को लेकर हो सकता है ये लीगल वर्शिक्स होता है कई दफ़ा एभी उसकत अपके साथ वह वार्ड करता है ये वह वर्फेयर है वह हतियार है ठीक है प्रीसे तक एफ़ी टेक्निलोजीकल और इंफॉमेशनल वार्फेयर टेग्लोजीकल का मतलब हुआ कि वह रख़ियार है जिसका यूज करके बरे दूक्षान पहुँचा सकते हों और आज के डियित साइबर स्पेस्ट्रोनिक्स प्रोपागंडा साइकोलोजिकल मीडिया सूसल मीडिया वार्ड इस सब क्या है प्रिशिकली टेकनलोजिकल और इंफर्मेशनल वार्ड पेर अक्षर रिखते नहीं हो फेस्बूप पे या यूटूब पे या ट्वीटर पे कई तरह के इसूज ब करता है और वो भी एक पकार का बड़ा हथियार है यह भी आप लोगों को यहां प्याद रखना है अब यह सारे जो वार फेर अब समझी रहा हूं आज क्रेटर में जितने भी स्टेट से इस वार फेर का यूज कर रहा है अब वैसे में एक क्यूस्टन मनता है कि इन दा अब तेकनलोजी डो मिनेैटेग बैटल फिल्ड अब दा फिऊचर कि हम किस तरह कर तयारी करें इस तरह से मॉडर्नाइज करें किस लेवल मॉडर्नाइज करें जीका ताकि भविश्य में हर परसितिम होने वाले युद्ध को हम कर सके हर परसितिम का है अपसेंस हैं जितने इस को यूज़ कर सके हैं हमारे ऊद्टेसर में हैम सथापित कर सकें launch और में अधिन सकते हो है इससे हrie वी तरह किसे हैं य। चैनल को और यह भी होगा आप इसको share कर सकते हो later I will provide you on my telegram link and as well as my unacademy link unacademy link से जो लोग जूदे होगो वहाँ पर आप लोग question लिख सकते है उसका answer जो लोग नहीं लिख पाते हो मैं उनके लिए provide करूँगा तो तब तक के लिए सभी बच्चों को thanks and code याद यहाँ पर रखना मेरा code है यहाँ पर MKS1 इस code को आप लोग को यहाँ पर याद करना है one minute I am going to write the code ठीक है code याद रहे करें आप लोग को क्या याद करोगे code में so for code you need to use this and तब तक के लिए सारे बच्चें को याद रखनें लिए MKS1 code याद रख लेना आप लो and 31 October से पहले मैंने बताया आप लोगो को fee बहुत कम है 49,500 में आपको पूरा GS और पूरा optional कहीं कोई करा ही नहीं सकता है और जो class आप देख रहे हो तो इससे आप को समझ में आ रहा होगा तो भई हम लोग जो provide कर रहे हैं उसका quality क्या है तो बेटर है कि आप जोईन कर लिजिए on academy और फिर आप अपने त्यारी करते रहिए चलिए तब तक भी आप सबको thanks and bye झाल